हेलो फ्रेंड्स, मैं अकबर सर एक बार फिर आप सभी का स्वागत है इस बिगनर इंग्लिश एकेडमी में। आज का जो हमारा टाइप है, जब कोई सेंटेंस सुपरलेटिव डिग्री में दिया जाएगा तो उसे कैसे चेंज करेंगे पॉजिटिव डिग्री में, इस चीज़ को हम लोग आज देखेंगे। जैसा कि यहाँ देख सकते हैं, यदि सुपरलेटिव डिग्री का sentence subject plus verb plus one of the plus superlative plus plural noun plus of या इन प्लस अदर वर्ड्स के स्ट्रक्चर पर आधारित हो तो उसे कंपैरेटिव तथा पॉजिटिव डिग्री में इस प्रकार बदला जाता है। यानी कि सेंटेंस हमारा सुपरलेटिव में होगा और हम लोग क्या करेंगे, चेंज करेंगे आज पॉजिटिव में। और ये जो आपका कंपैरेटिव डिग्री है, हम लोग इस वीडियो के बाद जब हमारा सुपरलेटिव से पॉजिटिव कंप्लीट हो जाएगा तब हम लोग चलेंगे सुपरलेटिव के कंपैरेटिव पर। तो ये अभी इसमें समय है, इस वीडियो के बाद ही उस वीडियो को ठीक किया जाएगा। फिलहाल हम लोग क्या करेंगे, एसडी से पीडी में चेंज कैसे करेंगे उस चीज़ को जानेंगे। यहाँ पर जो दिया हुआ है subject verb one of the superlative plus plural noun plus of in plus other words, ये हमारा स्ट्रक्चर है। आप देख सकते हैं यहाँ दिया हुआ सेंटेंस है नंबर वन करके लिखा हुआ है, Milton was one of the greatest poets of England. यहाँ मिल्टन क्या है, आपका सब्जेक्ट हो गया, वाज क्या है आपका वर्ब हो गया, फिर वन ऑफ दी है और नेक्स्ट आपका सुपरलेटिव एडजेक्टिव है, उसके बाद आपका प्लूरल नाउन है, ठीक है। और आगे भी लिखा हुआ है कि ऑफ, ऑफ या इन, यहाँ दिया हुआ ऑफ, अदर वर्ड्स यहाँ पर दिया हुआ है इंग्लैंड। ये हमारा सुपरलेटिव डिग्री में सेंटेंस हमारा दिया हुआ है और इसे चेंज किया गया है पॉजिटिव में। आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा भी है very few poets of England were so great as Milton. इस वाले सेंटेंस का ये पॉजिटिव है। अब ये चेंज कैसे किया हुआ है उसी पॉइंट्स को हम लोग जानेंगे आज। और नेक्स्ट अथवा करके दिया हुआ है, हालांकि ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, दोनों सेम सेंटेंस है। हाँ, थोड़ा सा अंतर जो है आगे दिखा हुआ है, जैसे very few poets of England, very few poets of England, यहाँ तक ठीक है। नेक्स्ट आपका वेयर है, यहाँ भी वेयर है। हाँ, यहाँ पर देख सकते हैं कि सो ग्रेट आइज यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर एज ग्रेट एज लिखा हुआ है। तो हम बता दें आप लोगों को कि जब भी कोई सेंटेंस पॉजिटिव डिग्री में बनता है तो उसमें क्या होता है, हम लोग सो एज या एजेस दोनों में से किसी को दिखा सकते हैं, उसमें कोई अंतर नहीं है। इस बात को आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो हम चलते हैं इसके स्ट्रक्चर पर। सबसे पहले हम बताना चाहेंगे, इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने इस वाले सेंटेंस को हल किया था। ये जो सेंटेंस आपका है, Australia is the largest island in the world, और सेंटेंस जो हमारा दूसरा है आपका, आप देख सकते हैं, the tiger is the most precious of all animals. इसका पीडी जो है यहाँ पर बनाया गया है और कैसे बनाया गया था, अगर आप इस चीज़ को जानना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, तो इसके पहले वाले वीडियो जो पार्ट 14 के नाम से जो है उसका लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप वहां पर जा कर के लिंक को डायरेक्ट टच करके उस वीडियो को देख सकते हैं। क्लियर? हाँ, यहाँ पर थोड़ा सा अंतर है। ये जो आपका लिखा है कि Australia is the largest island in the world, और आपका जो सेंटेंस था यहाँ पर Milton was one of the, बस एक जो है ना यहाँ पर ये जो है और थोड़ा सा अलग दिख रहा है। तो इसके चलते क्या होगा, जो हमारा पीडी बनेगा वो कुछ अलग बनेगा और इसमें वन ऑफ द कहीं नहीं दिखा हुआ है। तो जब इसका पीडी बनाए थे तो सेंटेंस का शुरुआत किससे किए थे हम लोग, नो अदर से किए थे। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले फ्रेश क्वेश्चन लेते हैं हम लोग। क्वेश्चन वन, यहाँ क्वेश्चन है Pakistan is one of the strongest enemies of India. ठीक है, इसको हम लोग ले लेते हैं। Pakistan is one of the strongest enemies of India. Pakistan is one of the strongest enemies of India. एक बार क्वेश्चन ले लेते हैं हम लोग। यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर she is one of the most beautiful girls. She is one of the most beautiful girls. यहाँ जो है आपका नाउन है, उसके बाद ऑफ है, फिर अदर वर्ड्स है। यहाँ केवल आपका नाउन है, इस चीज़ को ध्यान देना होगा। हालांकि दोनों कोई खास अंतर नहीं है, चाहे आपका noun plus of plus other words हो या केवल आपका नाउन हो, दोनों का जो बनेगा पॉजिटिव एक ही रूल पर बनेगा। ठीक है, चलिए अब चलते हैं हम लोग अपने पॉइंट्स पर।
यहाँ लिखा हुआ है सुपरलेटिव से कंपैरेटिव डिग्री में बदलने का तरीका, इसको हम लोग अभी नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। इसको देखते हैं सुपरलेटिव से पॉजिटिव डिग्री में बदलने का तरीका। यहाँ देख सकते हैं स्टेप वन टू थ्री फोर फाइव करके है। तो एक काम करेंगे हम लोग स्टेप वन को और फाइव को एक साथ पढ़ लेते हैं। स्टेप वन में बोल रहा है कि पॉजिटिव डिग्री के सेंटेंस को very few plus plural noun या very few plus plural noun plus of या इन प्लस अदर वर्ड्स, दोनों एक ही बात है। अगर केवल नाउन रहेगा तो सेंटेंस स्टार्ट होगा वेरी फ्यू प्लूरल से, अगर नाउन के बाद अगर ऑफ या इन रहेगा तो उसको भी साथ में लेकर चलेंगे। इस बात को ध्यान दीजिएगा। यानी कि जब कोई सेंटेंस इस वाले स्ट्रक्चर पर होता है, यहाँ देख सकते हैं, अगर इस वाले स्ट्रक्चर पर होता है तो सेंटेंस पीडी में जब भी स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पर वेरी फ्यू से स्टार्ट होगा, इस बात का ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और नेक्स्ट फाइव में लिखा है कि सुपरलेटिव डिग्री के सब्जेक्ट, यानी जो सेंटेंस हमारा सुपरलेटिव डिग्री का जो सब्जेक्ट है पाकिस्तान, ये सेंटेंस हमारा सुपरलेटिव डिग्री में है, तो यह सब्जेक्ट क्या है, पाकिस्तान है, इसमें क्या आपका सी है। तो जो सब्जेक्ट हमारा है सुपरलेटिव डिग्री का जो सब्जेक्ट है वो क्या बोल रहा है फाइव में, पॉजिटिव डिग्री में ऑब्जेक्ट की जगह लिखे। मतलब जब इसका पीडी में चेंज करेंगे तो ये जो सब्जेक्ट है ना, ये कहाँ जाएगा, इनेमीज ऑफ इंडिया के जगह पर, और इसको हम लोग क्या लेकर चलेंगे, पाकिस्तान के जगह पर लेकर चलेंगे। सिमिलरली जो सी है वो आएगा गर्ल्स के जगह पर और गर्ल्स जो है वो आएगा सी के स्थान पर। लेकिन जब भी ऐसा करेंगे तो सबसे पहले सेंटेंस को स्टार्ट करेंगे हम लोग वेरी फ्यू से, इस बात को ध्यान दीजिएगा। तो स्टेप वन स्टेप फाइव दोनों को पहले फॉलो कर लेते हैं, वन को और फाइव को। इसको पहले हल करते हैं ऊपर वाले को, वेरी फ्यू, फिर क्या enemies of India, very few enemies of India, इस बात को ध्यान दीजिएगा। और ऐसे भी सेंटेंस जो है ना हमारा, ये आपका अफर्मेटिव में है, तो जब कोई सेंटेंस अफर्मेटिव में होने के साथ साथ, यानी पॉजिटिव अफर्मेटिव में होने के साथ साथ जब उसको हम और सुपरलेटिव और अफर्मेटिव होने के साथ साथ जब उसको हम लोग पीडी में चेंज करेंगे तो उसे निगेटिव में कन्वर्ट कर देंगे। तो यहाँ पर फ्यू क्या है, वेरी फ्यू आपका एक निगेटिव वर्ड है, इस चीज़ को भी ध्यान दीजिएगा। और वेरी फ्यू एक ऐसा नेगेटिव वर्ड है जिसके तुरंत बाद अगर कोई नाउन आता है तो वो फिक्स है, लेता है प्लूरल, जबकि इसके पहले वाले में क्या था, नो अदर। जब भी इसके बाद कोई नाउन आता है तो वो लेता है सिंगुलर। ये भी निगेटिव है और आपका ये भी निगेटिव है। ये आपका हो गया सिंगुलर और ये आपका हो गया प्लूरल, ये वाला इसको देख सकते हैं।
इंडिया हो गया। फिर आपका पाकिस्तान इज था ना, तो इज जो है आपका क्या है, एक वर्ब है जो पाकिस्तान को आ, मतलब जो सब्जेक्ट है उसको देखकर आया हुआ है। यहाँ पर क्या बोल रहा है कि प्लूरल वर्ब का प्रयोग करें। क्यों होगा प्लूरल? क्योंकि इनेमीज ऑफ इंडिया को उठा करके जब यहाँ पर लाएंगे वेरी फ्यू के साथ जोड़ेंगे तो ये जो सब्जेक्ट हमारा जो नया है वो क्या बन गया, प्लूरल है ना आपका। तो ये जो इज है क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर उसको हम लोग आर कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं कि वन ऑफ द को हटा दें। सेंटेंस में क्या है, एच डी फॉर्म में वन ऑफ द, यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको हटा देंगे, समझे, बच गया आपका स्ट्रॉन्गेस्ट। इसको देख लेते हैं। सुपरलेटिव डिग्री के एडजेक्टिव को पॉजिटिव डिग्री के एडजेक्टिव में बदलकर सो एज तथा एज एज के बीच में रखें, समझे। यानी कि कहता क्या है कि ये जो सुपरलेटिव डिग्री है ना, इसको क्या करेंगे हम लोग, पीडी में चेंज करेंगे। तो इसका पीडी क्या होगा, स्ट्रॉन्गेस्ट का। हम लोग को पहले से पता है कि स्ट्रॉन्गेस्ट का पीडी जो होता है स्ट्रॉन्ग होता है। अगर नहीं पता है तो आप पार्ट थ्री और पार्ट फोर का जो वीडियो जो दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उसके लिंक को टच करके डायरेक्ट उस वीडियो को देख सकते हैं, आपको साफ साफ समझ में आ जाएगा। इसका क्या होगा, आपका स्ट्रॉन्ग होगा। जब भी इसका पीडी फॉर्म में लिखेंगे ना, तो एक काम करेंगे, एज एज या सो एज के बीच इसको रखेंगे। तो लेते हैं हम लोग as as, as strong as, ठीक है। अब पाकिस्तान को क्या करेंगे हम लोग, इनेमीज ऑफ इंडिया की जगह पर रखेंगे, यहाँ पर पाकिस्तान। और ये हमारा जो सेंटेंस कंप्लीट हुआ। इस वाले जो सुपरलेटिव का जो बना है पॉजिटिव, आप देख सकते हैं, very few enemies of India are as strong as Pakistan, ये आपका कंप्लीट हो गया। ठीक इसी प्रकार इसको देख लेते हैं, जो गर्ल्स है वो पहले आएंगी, तो क्या होगा, वेरी फ्यू गर्ल्स, ठीक है। यहाँ पर सी इज है, तो सी तो जाएगा गर्ल्स का स्थान पर ना, तो इसका क्या करेंगे, गर्ल्स के लिए आर करेंगे। उसके बाद वन ऑफ द यहाँ से हटा देंगे, बचा आपका मोस्ट ब्यूटीफुल, इसका पीडी क्या होगा, केवल ब्यूटीफुल हो जाएगा। और एज एज या सो एज के बीच रखेंगे ब्यूटीफुल को। तो एज एज को हम लोग लिख चुके हैं ना, एक लिखते हैं सो एज से, सो ब्यूटीफुल यहाँ देख सकते हैं, फिर एज और फिर सी को क्या करेंगे हम लोग गर्ल्स के स्थान पर लाएंगे, और यहाँ से इसका जो पीडी जो है आपका बन गया। आप देख सकते हैं ये वाला very few girls are so beautiful as she, यहाँ पर ये जो है आपका इस वाले का पीडी ये होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ थोड़ा ध्यान देते हैं, एक नोट करके लिखा हुआ है कि एडवर्ब का भी पॉजिटिव कंपैरेटिव सुपरलेटिव फॉर्म होता है। उपरोक्त उपरोक्त स्टेप में एडजेक्टिव की चर्चा की गई है। एडवर्ब का प्रयोग रहने पर उसे पॉजिटिव कंपैरेटिव सुपरलेटिव डिग्री में जिस डिग्री में बदलना हो उसे बदला जा सकता है। यानी कहता क्या है कि जब कोई सेंटेंस, देखिए मेरा मतलब कहने का ये है, जब भी हम किसी व्यक्ति, वस्तु या पदार्थ की तुलना किसी दूसरे व्यक्ति, वस्तु या पदार्थ से करते हैं तो बिना एडजेक्टिव का, बिना एडवर्ब का नहीं होगा। और जितना भी हमने पार्ट थ्री और पार्ट फोर में रूल्स का चर्चा किया है उसमें अधिकांश देखा गया कि एडजेक्टिव ही होता है, लेकिन कुछ ऐसे एडवर्ब्स हैं जिनके जरिए हम किसी व्यक्ति वस्तु का तुलना जो है हम लोग कर सकते हैं उस एडवर्ब के माध्यम से। और हम लोग को पता भी है कि एडजेक्टिव का मतलब होता है कि एडजेक्टिव एक ऐसा वर्ड है जो किसी नाउन या प्रोनाउंस की विशेषता को बतलाता है और उसका तुलना कर सकता है। जैसे राम जो है श्याम से काफ़ी अच्छा है, या राम उतना ही अच्छा जितना कि श्याम है, या राम जो है अपने क्लास में सबसे अच्छा है। तो जो मतलब अच्छा मतलब क्या, जो गुड है या बेटर है या बेस्ट है, ये सब क्या है, एडजेक्टिव है। और यहाँ जिसकी विशेषता बतला रहा है वो कौन है, तो राम और श्याम है या और भी लोग हैं। तो एडजेक्टिव का मतलब होता है जब किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता को बतलाए, और एडवर्ब का मतलब होता है जब दो व्यक्ति वस्तु के बीच अगर तुलना होती है तो वहाँ पर क्या है, एडवर्ब का एक अपना काम होता है। जैसे आप कह सकते हैं कि राम जो है श्याम के अपेक्षा तेज दौड़ता है, तो यहाँ पर दौड़ना क्या हो गया, वर्ब हो गया। तो वर्ब से वर्ब को कंपेयर किया गया है। राम का जो मतलब दौड़ने का जो तरीका है श्याम के अपेक्षा वो काफ़ी तेज है। तो यहाँ पर एक एडवर्ब जो होता है वर्ब को मॉडिफाई करता है, और जब दो वर्ब को एक दूसरे के साथ तुलना किया जाएगा तो वहाँ पर जो विशेषता होगा वो एडजेक्टिव काम नहीं करके वहाँ पर क्या करेगा, एडवर्ब काम करेगा। तो एडवर्ब भी वैसा ही काम करेगा जैसे एडजेक्टिव का जो हम लोग सीखे थे कि किसी एडजेक्टिव का कंपैरेटिव सुपरलेटिव कैसे बदलते हैं, ठीक वैसे ही एडवर्ब का क्या करेंगे उसी रूल के हिसाब से हम लोग भी अगर एडवर्ब से कंपेयर किया जाए कोई सेंटेंस में तो एडवर्ब को भी पीडी से सीडी या एसडी उसको चेंज कर सकते हैं। वही बात लिखा हुआ है कि जब कोई सेंटेंस आपका दिया रहेगा, एडवर्ब रहेगा, तो उसका भी पॉजिटिव होता है, कंपैरेटिव होता है, सुपरलेटिव होता है, वही लिखा हुआ है। हालांकि एक हिंट है, और अगर कहीं से कोई दिक्कत होगा आप लोगों को तो आप क्या करेंगे, आप मेरे इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में अपनी बात को रखिएगा और मैं आपके कमेंट को देखते हुए उसका रिप्लाई और मैं आपकी हर प्रश्नों का जवाब जो होगा मैं जल्द देने का प्रयास करूंगा। और उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आया होगा, और जिन लोगों ने लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो जल्द कर लें और इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद and have a nice day.